ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी के तरफ से ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ, जिसमें बीटेक का और बी फार्म का स्पॉट काउंसलिंग को लेकर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसमें हम लोग देखने वाले हैं कितनी सीटों के लिए ये काउंसलिंग होगा, एलिजिबिलिटी क्या होगी, रजिस्ट्रेशन फॉर्म के किस प्रकार से है वो देखेंगे, डेट्स इसके क्या है, मतलब कब रजिस्ट्रेशन होगा, कब मेरिट लिस्ट होगा और कब काउंसलिंग में जाना है, डेट्स, वेन्यू, टाइम, ये सारी चीज़ें होंगी। डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट एक्चुअल में वहाँ लगने वाले हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे। फीस कितना है, इसका मेरिट किस प्रकार से तैयार होगा, हॉस्टल की क्या अवेलेबिलिटी है, किस प्रकार से हॉस्टल आपको मिलेंगे, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें देखने वाले। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, एंड तक बिना स्किप के जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए आठ जो ब्रांचेस है यहाँ पर बीटेक की, वहाँ पे स्पॉट लेवल काउंसलिंग होने है जो वैकेंट सीट है उसके लिए। तो ठीक है, तो जो वो ब्रांचेस में पहले आपको बता दूं, chemical engineering, civil engineering, computer science and engineering, electrical engineering, electronics and communication engineering, information technology, industrial and production engineering and mechanical engineering. ठीक है, अब इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, यहाँ पर आ, लिखा गया है कि must have a valid JEE twenty four score card और आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट से, जिसमें फिफ्टी परसेंट आपका एग्रीगेट होना चाहिए। फिजिक्स एंड मैथ्स ये और केमिस्ट्री, बायोलॉजी, लैंग्वेज एंड ये कंपलसरी है फिजिक्स और मैथ। उसके बाद chemistry, biology, language and other subject as per आपके जो भी एग्जामिनेशन स्कीम है उसके हिसाब से, लेकिन फिजिक्स मैथ कंपलसरी होना चाहिए। आपको ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। उसके बाद यहाँ पर स्पॉट काउंसलिंग के लिए यहाँ पर जोसा सी एस ए बी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये होंगे, वो उसके अलग से डॉक्यूमेंट होते हैं। रजिस्ट्रेशन जो है यहाँ पर फीस दिया गया है, गूगल फॉर्म पहले आपको भरना है और फीस जो है एक हज़ार रुपये general, OBC non creamy layer, general EWS के लिए है और साढ़े सात सौ रुपये जो है एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के लिए है। ये फीस आप लोग यहाँ जो लिंक दिखाई दे रहा है वहाँ पर जाकर पेमेंट कर सकते हैं। फिर एक गूगल रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा, वो आपको भरना है और एक बार ये फीस पेमेंट करने के बाद आपको ये कभी भी वापस नहीं होगा। ठीक है, गूगल फॉर्म भरते वक्त कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और इसका रजिस्ट्रेशन की जो डेट है सत्ताईस अगस्त रखी गई है लास्ट डेट। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर काउंसलिंग किस जगह पे होगी और डेट्स के बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले वेन्यू, वेन्यू है इसका रजत जयंती सभागार, गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर। और रिपोर्टिंग डेट और टाइम है तीन सितंबर को ये काउंसलिंग होगी, ऑन और बिफोर साढ़े नौ बजे। तो आप आठ साढ़े आठ बजे वहाँ पहुँच जाइए, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं कि सत्ताईस अगस्त लास्ट डेट है। अभी फॉर्म भरना आपका स्टार्ट कर सकते हैं आज से, सोलह तारीख से आ चुका है। सत्ताईस अगस्त इसका लास्ट डेट होगा गूगल फॉर्म सबमिट करने के लिए। उसके बाद इसका मेरिट लिस्ट आएगा, टेंटेटिव मेरिट लिस्ट तीस अगस्त को आएगा। उस पर करेक्शन एक सितंबर को होंगे और एक सितंबर के शाम तक यहाँ पर जो एडमिशन जिनको होना है उनका एक प्रोविजनल लिस्ट है यहाँ पे एक सितंबर को जारी होगा। तीन सितंबर को यहाँ पर स्पॉट काउंसलिंग होगी, जिसमें फिजिकल रिपोर्टिंग आपका मस्ट है, सारे डॉक्यूमेंट लेकर आपको जाना है, ठीक है। सुबह के साढ़े नौ बजे के पहले पहुँच जाइएगा। ये हो गए डेट्स। अब यहाँ पर फीस के बारे में और डॉक्यूमेंट्स के बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो इसका फर्स्ट ईयर का फीस है बत्तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये और ये आपको जब सब आपके सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे, आपका एडमिशन अब जो है फाइनल होने वाला है, तो उस टाइम आपको ये पेमेंट करना है। और UPI debit card along with mobile phone जो जिसमें ओटीपी वगैरह आता हो आपको बैंक से रजिस्टर वो लेके जाना है, वहाँ पे ऑनलाइन ये पेमेंट होगा। उसके बाद इसका आ, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, तो देखिए admit card of JEE main, ठीक है, admit card of JEE main लगने वाला है, एक हो गया। दूसरा हो गया score card of JEE main, certificate for proof of age यानी कि क्लास दसवीं का, और फिर डे, डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट, मार्कशीट दसवीं बारहवीं के, कैटेगरी यहाँ पर लगने वाले हैं जो अलग अलग कैटेगरी की है, तो जनरल सारे जो जाति प्रमाण पत्र बोल सकते हैं, OBC non criminal, S T S C. उसके बाद यहाँ पर in case of OBC non creamy layer EWS category the certificate must be issued और आफ्टर एक अप्रैल 2024 के बाद का ये सर्टिफिकेट चाहिए, ऐसा इनका कहना है। और उसके बाद यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट में सारे कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। महाराष्ट्र वाला भी चलेगा ऐसा इन बोल रहे हैं। सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से S T S C O B C non creamy layer अगर महाराष्ट्र से है तो, और ट्राइबल वेलफेयर की तरफ से ये सारी डॉक्यूमेंट है। एस टी कैटेगरी तमिलनाडु वाला भी चलेगा, रिवेन्यू डिविजनल ऑफिसर का सर्टिफिकेट, पर्सनल विद डिसेबिलिटी कम, ये सारी चीज़। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट आपको लगने वाला है, यहाँ पर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट है।
ठीक है, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लगने वाला है, माइग्रेशन लगेगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगेगा, गैप अगर है तो गैप, ये सारे देखिए ट्रांसफ़र, माइग्रेशन और कैरेक्टर ये ओरिजिनल में लगेगा। गैप सर्टिफिकेट आपको मालूम है स्टैम्प लगा वाला पचास का स्टैम्प, ये पास्ट ट्वेल्थ क्लास इन दो हज़ार बाईस और तेईस के पहले अगर आपने कर लिया है तो बाईस तेईस में अगर आपने बारहवीं पास किया है तब, और एनी गवर्नमेंट आइडेंटिटी का आधार कार्ड अपने और अपने पिताजी का, ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लगने वाली हैं। उसके बाद सिलेक्शन किस टाइप से होगा, तो देखिए आपका जेईई मेंस का 2024 का जो सीआरएल रैंक है उसी के आधार पर ये मेरिट तैयार होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिए इस बात को कि जेईई मेन का जो आपका स्कोर कार्ड है उसका जो सीआरएल रैंक है उसी के अकॉर्डिंग ये मेरिट यहाँ पर तैयार होने वाला है। और जो अलॉटमेंट होगी वो होगा जो रजिस्ट्रेशन करे हैं उनके फिजिकली प्रेजेंट रहेंगे वहाँ पर, वहाँ पर अलग से मेरिट तैयार होगा। जैसे कि बहुत सारे लोग यहाँ पर गूगल फॉर्म भरेंगे, उनका तो यहाँ पर जो लिस्ट आएगा वो सीआरएल रैंक के अकॉर्डिंग लिस्ट आएगा यूनिवर्सिटी पर, लेकिन जिस दिन स्पॉट काउंसलिंग होगी उस दिन वहाँ पर जितने प्रेजेंट रहेंगे उसमें जो टॉप रहेगा उसका वहाँ पर फर्स्ट नंबर आएगा। तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना ही इम्पोर्टेंट नहीं है, स्पॉट स्पॉट काउंसलिंग के लिए जो उस दिन वहाँ जाएगा यूनिवर्सिटी में टाइम पीरियड के अंदर वहाँ पे सारे प्रोसीजर को क्लियर करेगा तो वहाँ पे अलग एक अलग से मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। मान लेते हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया उसका टॉप सीआरएल रैंक है, लेकिन वो स्पॉट काउंसलिंग में गया ही नहीं या लेट गया, तो फिर वो फिर नीचे आ जाएगा सबसे जो टॉप में है वो भी, वहाँ पे टाइम पीरियड के अंदर आपको जाना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद कंफर्मेशन होता है तो बत्तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये आपको भरने होंगे, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ और लिखा है, अगर candidate after confirmation of admission withdraw his admission, अगर आप अपने एडमिशन को वापस ले लेते हैं तो ऐसे कंडीशन में जो बत्तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये आपने पेमेंट किया है वो आपका लॉस हो जाएगा, एडमिशन आप लोग वापस लेंगे। तो सोच समझ कर लीजिए डिसीजन। अगर आपने एक बार एडमिशन ले लिया बाद में कैंसिल करवाते तो आपको फीस वापस नहीं होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। और एक बार वहाँ पे जो तीन सितंबर को ये होने वाला है, फिर दस सितंबर तक आपको सारे फॉर्मेलिटीज़ पूरे कर लेना है, एडमिशन के रिगार्डिंग सारे डॉक्यूमेंट जो भी है पूरा आपको कंप्लीट कर लेना है। और सारे यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि नोट दिया गया है कि सारे के डॉक्यूमेंट्स आप ओरिजिनल में लेके जाइए, वेबसाइट कॉपी वहाँ पर नहीं चलेगी, ठीक है। तो आप उसके जेरॉक्स कॉपी भी लेके जाइए, ओरिजिनल में भी लेके जाइए, ये यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद देखते हैं हॉस्टल के बारे में क्या है। तो हॉस्टल यहाँ पर देखिए सीट लिमिटेड है इधर, और यहाँ पर स्टूडेंट दस हज़ार से ज़्यादा है यूजी पीजी और पीएचडी को मिलाकर, तो सभी को सीट मिलना यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, ये यहाँ पर यूनिवर्सिटी का कहना है। तो हॉस्टल अकोमोडेशन मेरिट बेस पर प्रोवाइड किया जाएगा, कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन इसको फॉलो किया जाएगा। और यहाँ पर कैंडिडेट का अगर सेपरेट लिस्ट इसके लिए पब्लिश की, की जाएगी। कंप्लीशन ऑफ फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए यहाँ पे हॉस्टल का अलग से आएगा। तो हॉस्टल के बारे में मैंने एक पहले बहुत वीडियो बताया था पहले, किस प्रकार से हॉस्टल अलॉट होती है, वही नियम यहाँ पे लागू हुआ। आप वो वीडियो देखिएगा जीजीयू के प्ले लिस्ट में हॉस्टल के बारे में, वो एक मैंने डिटेल वीडियो बनाया हूँ जी जीजीयू के हॉस्टल को लेकर, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं किस प्रकार से वहाँ पर ये होगा। तो ये इसके लिए आपका एडमिशन कंप्लीट होने के बाद एक आपको ये हॉस्टल का फॉर्म भरवाया जाता है, उसमें आप ये फॉर्म भरिए, उस हिसाब से आपको ये हॉस्टल अलॉटमेंट होगी। अब ये सबसे पहले गूगल फॉर्म भरना है, गूगल फॉर्म भरेंगे, यहाँ पे उसका लिंक दिख रहा है ब्लू में, ये लिंक काम करेगा, वहाँ पे आप लोग फॉर्म भर लीजिए। Field application form can be download, यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं उसको। और रजिस्ट्रेशन फ़ीस तो एक हज़ार रुपये इसके लिए, और सब बताते हो। गूगल फॉर्म में जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं गूगल फॉर्म के साथ में, वो है यहाँ पर दसवीं के मार्कशीट, बारहवीं के marksheet, valid caste certificate, PWD है तो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का, ईडब्ल्यूएस है तो, और provided allotment letter from G Guru Ghasidas, अगर ऑलरेडी जोसा सी एस ए बी की काउंसलिंग से आपको अलॉटमेंट हुई है लेटर तो। और इस स्पॉट काउंसलिंग में मैं बता दूं कि जो पहले से एडमिशन लिए है वो भी अगर ब्रांच चेंज करना चाहते हैं तो इस स्पॉट काउंसलिंग में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वैकेंट सीट जो है बीटेक का वो बीस अगस्त के को आएगा, कितनी सीटें खाली है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए the student जिन्होंने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है जोसा सी एस ए बी दो हज़ार चौबीस के यहाँ पर इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में, तो वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर उनको कोई ब्रांच चेंज करना हो तो। और एक स्टूडेंट को एक ही फॉर्म सबमिट करना, एक से ज़्यादा सबमिट करने पर, दो बार रजिस्ट्रेशन करने पर आपका ये कैंसलेशन हो जाएगा। और ऑनलाइन मोड से स्वाइप मशीन से दे सकते हैं। ठीक है, ये सारी जानकारी इसके लिए है और ये पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो गया है। अब ये फॉर्म के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर ये फॉर्म है, गूगल लिंक फॉर्म आपको पहले भर लेना है, ये यहाँ पर फ़ोटो लगाना है, ये सारी चीज़ें, ये ये फॉर्म है बीटेक का स्पॉट काउंसलिंग के लिए। ठीक है, ये पूरा एक डिक्लेरेशन भी भरना है। और यहाँ पर देखिए ये सारी चीज़ें फॉर्म के बारे में दिया गया है।
अब गूगल फॉर्म के साथ एप्लीकेशन फॉर्म जो आप भरेंगे उसके साथ self attested copies of marksheet, all examination pass दस, दसवीं के बाद वाला, true copies of JEE mains score card, ये सारे वही लगने वाले जो ऊपर मैंने बता दिया हूँ, ठीक है। और ये इसका ये हो चुका है। अब हम बात करेंगे वैकेंट सीट बीटेक में कितनी है अभी हाल ही में, वो देख लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है सीट देखना। तो यहाँ पर सबसे पहले केमिकल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो केमिकल इंजीनियरिंग में यहाँ पर सबसे पहले केमिकल इंजीनियरिंग के अंदर एससी की 10, एसटी की 6, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर की 17, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर PWD के एक, जनरल ईडब्ल्यूएस की 3, तो टोटल सैंतीस सीटें खाली है। और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के ओपन में पाँच है, ओपन पीडब्ल्यूडी दो है, एससी की दस है, एसटी की पाँच है, ओबीसी की यहाँ पर नौ है, ओबीसी पीडब्ल्यूडी एक है, जनरल ईडब्ल्यूएस पीडब्ल्यूडी आठ है, टोटल पचास सीटें खाली है। सिविल इंजीनियरिंग में एसटी की एक सीट बस खाली है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एससी के तीन, S S C P W D एक, तो टोटल चार सीट खाली है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में एससी की एक, एसटी की एक, जनरल ईडब्ल्यूएस की एक, टोटल तीन सीटें खाली है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की एसटी की एक है और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में एसटी की एक सीट खाली है। तो इस प्रकार से सीटें खाली, इसके लिए ये स्पॉट काउंसलिंग होगी, काफ़ी सीट खाली है, इसमें आप लोग ले सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर देखिए बी ये तो हो गया बीटेक। अब उसके बाद second year lateral entry programme 2000 round two चौबीस का बीटेक लेटरल एंट्री के थ्रू जो होने वाला है उसका है ये एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। अब ये हो चुका है। अब यहाँ पर बी फार्म सेकंड ईयर के थर्ड सेमेस्टर की लेटरल एंट्री प्रोग्राम फार्मेसी का हम लोग देखने वाले हैं। ये होने वाला है तीन सितंबर को ही होगा। ये भी वेन्यू रहेगा डिपार्टमेंट ऑफ फार्मेसी GGU में, सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे। यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं तो डॉक्यूमेंट किस प्रकार से रहना है, original plus two sets of self attested photo copies plus two passport size photographs, ठीक है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स प्रूफ ऑफ एज के लिए सर्टिफिकेट जैसे आपका दसवीं का हो सकता है, दसवीं के मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ होता है या बर्थ सर्टिफिकेट। उसके बाद टेंथ का, दस बारहवीं का डिप्लोमा मार्कशीट यानी कि डी फॉर्म का फर्स्ट एंड सेकंड ईयर का मैंडेटरी है, ट्रांसफ़र, कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट सभी के लिए, recent income certificate, migration valid, E W S का है तो एडमिशन फीस बीस हज़ार चार सौ only at the time of admission on online transaction, ठीक है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले हैं।
ये फ़ीस जो है एडमिशन फ़ीस आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद फाइनल में पेमेंट करना है, पहले नहीं करना रहता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिस्ट आई है और टोटल सीट सबसे पहले आप लोग देख लीजिए कि सीट यहाँ पर छः अवेलेबल है। सीट छः अवेलेबल है और यहाँ पर कैंडिडेट आप लोग देख सकते हैं टॉप में जो रैंक है इसका ना, यहाँ पर स्टूडेंट का नाम लिखा गया, father name, date of birth, category कौन सी है, फिजिकली हैंडीकैप्टेड है यानी डी फॉर्म के मार्क्स के आधार पर ये मेरिट तैयार हुई है डी फॉर्म के। तो 94.8 ये टॉप फर्स्ट रैंक पर है और ऐसे ही यहाँ पर 27 स्टूडेंट है तो कट ऑफ इसका 61.57 है। लास्ट जो ट्वेंटी सेवन्थ नंबर पर स्टूडेंट है उसका यहाँ पर आप देख सकते हैं 61.57 इसका नंबर है। तो छः सीटों के लिए 27 स्टूडेंट के यहाँ पर आए हैं। अब देखिए कि टॉप पर है उसी को मिलेगा नहीं, वो जाएगा तो उसका तो सीट कंफर्म है, उसके डॉक्यूमेंट क्लियर होने चाहिए, जो फर्स्ट रैंक पर उसका सीट कंफर्म हो जाएगा। लेकिन अगर वो नहीं जाता है तो ऐसे हालात में बाकी के जो नीचे वाले उनको मिलेगा। तो 27 में से शेष जो सिक्स सीट है उसी पर एडमिशन होगा। तो देखिए सभी लोग जाते नहीं हैं, अलग-अलग जगह से होते हैं, तो ये चीज़ें हैं। और डॉक्यूमेंट्स तो आपको मैंने पहले ही बता दिए, वही डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लगने वाले हैं। इसकी भी काउंसलिंग तीन सितंबर को होगी। तो ये था बीटेक और बी फार्म को लेकर, स्पॉट काउंसलिंग को लेकर ये वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए और ऐसी लेटेस्ट अपडेट रेगुलर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन जरूर दबाइए। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन के साथ एक नए वीडियो में।